नूंह में किसानों और प्रशासन के बीच टकराव की स्थिति बनी हुई है, जिसकी वजह से माहौल तनावपूर्ण हो गया है। किसानों ने इंडस्ट्रियल मॉडल टाउनशिप का काम बंद करने का ऐलान किया है। बता दें कि किसान प्रशासन से जमीन पर मुआवजा न मिलने को लेकर नाराजगी जाहिर कर रहे हैं। दरअसल नूंह में जमीन मुआवजे की मांग को लेकर बीते 5 महीने से धरना प्रदर्शन कर रहे 9 गांव के किसानों ने सरकार को अल्टीमेटम दिया था। अल्टीमेटम के मुताबिक धरना स्थल से HSIIDC के कार्यालय की तरफ हजारों की संख्या में रुख किया और HSIIDC के कार्यालय के बाहर धरने पर बैठ गए। पहले से तय अल्टीमेटम को देखते हुए पुलिस ने सुरक्षा व्यवस्था का पुख्ता इंतजाम किया था। डीएसपी सुरेंद्र सिंह किन्हा दलबल के साथ मौके पर डटे रहे। 9 गांव के किसानों ने पहले तो भारतीय किसान यूनियन के युवा प्रदेशाध्यक्ष रवि आजाद व किसान नेता सत्येंद्र लोहचब की अगुवाई में बैठक की और उसके बाद HSIIDC के कार्यालय की तरफ रुख किया। इस दौरान किसानों ने नारेबाजी करते हुए अपना विरोध जताया। किसानों के विरोध को देखते हुए विशाल कुमार एसडीएम नूंह घटनास्थल पर पहुंचे और कई घंटे की बातचीत के बाद तय हुआ कि आगामी 23 अगस्त को मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी के साथ किसानों के प्रतिनिधिमंडल की मुलाकात कराई जाएगी। किसान राजी होकर अपने घरों की ओर लौट गए। बता दें कि आईएमटी रोजका में विकसित करने के लिए साल 2010 में पूर्व सीएम भूपेंद्र हुड्डा की सरकार ने 9 गांव की 1600 एकड़ भूमि का अधिग्रहण किया था, जिसकी एवज में किसानों की करीब 46 लाख रुपए प्रति एकड़ के हिसाब से मुआवजा दिया गया था। उस समय किसानों ने हलफनामा भी लिया गया था। किसानों का आरोप है कि उस हलफनामे में किसानों से उसके कानूनी अधिकार छीन लिए गए और फरीदाबाद जिले के मच्छरगढ़ गांव में इस समय उनसे कहीं अधिक मुआवजा वहां के किसानों को दिया गया।